टीम आपको रोमा चित करने के लिए तयार है। टीम आज रोमा जख राइपल कर्तबों को नौ विभिन्न तरीकों में दिखाएगी। इस टीम की पहली फॉर्मेशन है स्कॉायर फॉर्मेशन। अब टीम यहां से आगे बढ़कर अपनी दक्षता को आपकी नद्दीक आकर प्रतरशित करेगी। टीम अब डबलू फॉर्मेशन में रोमा जख कर्तबों को प्रतरशित करेगी। असीम अभ्यास एवं परिशम करने के पश्चार यहां टीम, जटिल, गत्विदियों को संयुक्त रूप से प्रतरशित कर रही है। टीम अब खवेशन एख करेगी। टीम अबलूब टीम अबलूब। ग्रत वच्वेशन आप करेगी। टीम अबलूबुद अबलूब। बारिय। टीम अब डबलू फोर्मेशन से कुछ करेगी और आप देखिए अब तक का एक नया कारनामा जिसमें वायोध्धा बिना देखे ही राइपल को अपने साथ चल रहे साथी की और फेग रहे हैं इस बीच अले सी तरुन देशवाल आगे बढ़कर उचिस तरी एकल परदशी करेंगे जो की फुर्ती लुलाची लापाने और अदम में साहस का संयोज़ ज़िए अगली फॉर्मेशन है रॉम्बस फॉर्मेशन यहां हमें इन वायोध्धों की मानसिक एवं शारे रिक्षमता के बारे में कहने की अवशक्ता नहीं है क्योंकि जिस राइफल का वजन साढ़े पांच किलो है वा इनके हाथ में खिलोनों के समान प्रदीत होता है अब समय है कि आपको एक और धारत अंगेस करता पेश किया जाए जिसमें वायोध्धा बिना देखे हुए पीछे खड़े साथी को राइफल पेके के आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इनके मद बारा फीट की दूरी भी है अगली फॉर्मेशन है इन्कलाइन लाइन फॉर्मेशन इसमें वायोध्धा एकी कतार में चलते हुए राइफल की अतला बद्दी करेंगे कर दोनों, आपकों मुलाइन इसमें यह झालते हुए बारा फीजू है झाल झाल प्रदर्शन अनुशाशन और प्रसिक्षन के साथ साथ तीवर्ता का प्रतीक है ड्रिल वर्दी में गर्व की भावना को इंगित करती है इसलिए हम कह सकते हैं कि अनुशाशन वायू सेना की जीवन शैली है